बड़े Experts के बीच में पोल कराया है और समझने की कोशिश की है कि आज का दायरा क्या रहेगा Nifty के लिए और Nifty बैंक के लिए और एक्सपायरी किन लेवल्स पर होगी। अब इस पोल के नतीजे क्या आए हैं, इसे लेकर हमारे सहयोगी डिम्पी कालरा हमारे साथ जुड़ गए हैं। डिम्पी बताइए, ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि एक रेंज में बाजार है, 17,600 को हमने पीछे छोड़ा, 17,700 को पीछे छोड़ा, 17,800 के आसपास बेस फॉर्मेशन की कोशिश हो रही है। Experts को क्या लगता है 17,800 के ऊपर एक्सपायरी को लेकर कितने चांसेस हैं?
अप्रैल महीने की एक्सपायरी और करीब छः महीने बाद ऐसा मौका मिल रहा है मार्केट के पास जब पाँच परसेंट का गेन है। हालाँकि अगर आप साल के हिसाब से देख रहे हैं तो इस साल के अंदर जनवरी, फरवरी, मार्च के अंदर कोई खास बड़ी एक्साइटमेंट नहीं थी। मार्केट दो परसेंट माइनस रहा, मार्च के अंदर जीरो पॉइंट थ्री परसेंट का सिर्फ प्लस रहा, लेकिन एक बड़ा मूव जिसे हम कहते हैं वो आपको अप्रैल सीरीज के अंदर आते हुए देखा जब पाँच परसेंट ही शेयर Nifty ऊपर आज क्लोज होने की तैयारी कर रही है। हम पहले पोल आपके लिए लेके आते हैं। पोल क्या कह रहा है इस समय, Experts का पोल है ये। हमने करीब सात से आठ बड़े ब्रोकर से काम पूछा है और ये उन लोगों से पूछा है जो टिपिकली इंडेक्स से ट्रेड करते हैं। Nifty के हमने बनाए हैं चार तीन पैरामीटर्स। पहला पैरामीटर्स में हमने ये रखा है कि सत्रह आठ सौ से नौ सौ पचास के बीच में कितने चांसेस हैं, तो एक्सपर्ट कहते हैं फोर्टी फाइव परसेंट। दूसरा आता है साढ़े छः सौ से आठ सौ के बीच में, सत्रह हज़ार साढ़े छः सौ से आठ सौ के बीच में Experts का व्यू है पचास परसेंट। इससे एक चीज़ तय हो रही है, ये देखिए पाँच परसेंट कुछ ज़्यादा मैटर नहीं करता, लेकिन इससे एक चीज़ तय हो रही है कि बाज़ार का अगर आप इस नीचे वाली रेंज का जहाँ पे साढ़े छः सौ से आठ सौ लिखा है, अगर इसका हायर एंड पकड़ लें और उससे ऊपर वाली रेंज का जहाँ पे सोलह सत्रह हज़ार आठ सौ से नौ सौ पचास लिखा है, तो अगर आप इसका मीन निकालेंगे तो करीब करीब सत्रह हज़ार आठ सौ के प्लस माइनस सौ पॉइंट ऊपर नीचे आप बंद होने जा रहे हैं इस सीरीज के अंदर। अभी तक का डाटा तो ये कह रहा है। इससे नीचे जो पाँच परसेंट का व्यू पॉइंट है उसका कोई खास मतलब रखता नहीं है। आते bank nifty के पोल पे। bank nifty का पोल हमने चार कैटेगरी में डाला, थोड़ा चला हुआ ज़्यादा है इसलिए डिवीजन थोड़ा ज़्यादा था मार्केट के अंदर। पहला हमने ये पूछा कि तैंतालीस हज़ार के ऊपर के चांसेस कितने हैं, एक्सपर्ट कह रहे हैं पंद्रह परसेंट चांसेस हैं कि इसके ऊपर हो जाएंगे। ज़्यादा इंटरेस्टिंग पार्ट अब दो आपको खेमों में दिखेगा। पहला खेमा है बयालीस हज़ार आठ सौ से लेकर तैंतालीस हज़ार के बीच में चांसेस कितने हैं कि bank nifty एक्सपायर हो जाएगा, फोर्टी फाइव परसेंट, मेजोरिटी हिस्सा यहीं पे आ रहा है। दूसरा बयालीस हज़ार छः सौ से लेके बयालीस हज़ार आठ सौ के बीच में चांसेस कितने हैं कि एक्सपायर होगी सीरीज, उसका नंबर है थर्टी फाइव, यानी कि दस परसेंट कम है ऊपर वाले नॉच से। नीचे का पाँच परसेंट को आप इग्नोर भी मार सकते हैं। अब लबोलबाब सिर्फ यही है bank nifty का कि आप कोशिश करिएगा, या फिर हो सकता है बयालीस हज़ार साढ़े सात सौ से आठ सौ के बीच बीच में bank nifty आपको एक्सपायर होती हुई दिख जाएगी। अगर आपके प्रॉफिट जस्टिफाइड है आप बुक कीजिए, रोल करना कीजिए, नहीं करना मत कीजिए। रोल ओवर के नंबर्स पे भी आता, आता हूँ मैं। Nifty पे अभी तक रोल ओवर है करीब अड़तालीस परसेंट का, bank nifty पे रोल ओवर है करीब साठ परसेंट का, ये एवरेज से कम है। आज थोड़ी मेहनत करनी होगी रोल ओवर्स को लेकर।
रोल ओवर लाइट और हैवी दोनों ही केसेस में नुकसान होता है। अगर पुराना बैगेज आप लेके आ रहे हैं तो उसी को एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। अगर ज़्यादा रोल ओवर कम लेके आ रहे हैं यानी कि लाइट होके आ रहे हैं तो आपकी सीरीज इतनी लाइट होगी कि कोई भी खबर उसको तेज़ी से ऊपर नीचे करने की कैपेसिटी रखेगी। इसलिए अभी तक का रोल ओवर थोड़ा बिलो एवरेज चल रहा है। इसकी एवरेज कितनी है वो भी मैं आपको बताता हूँ। अस्सी परसेंट से ऊपर है bank nifty की, करीब करीब अस्सी परसेंट है Nifty की। आते सेक्टर के हिसाब से रोल ओवर कहाँ पॉजिटिव हो रहा है। देखिए बैंक में, एफएमसीजी में, फाइनेंशियल सर्विसेज में, इन सब में रोल ओवर पॉजिटिव हो रहा है। नेगेटिव रोल ओवर हो रहा है फार्मास्यूटिकल्स में, आईटी में। ये नेगेटिव रोल ओवर का मतलब क्या? नेगेटिव रोल ओवर का मतलब कि यहाँ पे रोल ओवर अच्छा भी नहीं है, नेगेटिव भी हो रहा है, थोड़ा कम भी है। इसी सौदे, इसी सीरीज के अंदर कटान हो रही है। अगले सीरीज में फिर से सोचेंगे, ये आईटी और फार्मा को लेकर भी उतना कॉन्फिडेंस मार्केट के पास आया नहीं है। कुछ कुछ ये मेटल्स के अंदर भी देखने को मिल रहा है। हमने फिर ये डाटा भी निकाला कि मई की सीरीज टिपिकली चलती कैसे है। फिर हमने लास्ट के तीन साल निकाले। 2020 के अंदर जब आप कोविड के चरम में थे तो करीब ढाई परसेंट, दो हज़ार इक्कीस के अंदर करीब साढ़े छः परसेंट, क्योंकि अप्रैल के बाद जब मई आया था तो काफ़ी ज़ोर से आप चले। और उसके बाद 2023 के अंदर अभी आपके थोड़े 22 के अंदर माफ़ कीजिए माइनस तीन परसेंट था और 23 के अंदर अभी आना बाकी है। कुल मिला के आप मई की सीरीज को एक्स्ट्राऑर्डिनरी वॉलेटाइल भी समझ सकते हैं। दो परसेंट का स्विंग मिलने के चांसेस हैं, ये इसका एक रिसर्च से हमको पता लग रहा है। आते साल भर में जो रिटर्न है मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, ढाई परसेंट माइनस, फिर दो परसेंट फरवरी का, मार्च के अंदर कुछ नहीं और अप्रैल के अंदर पाँच परसेंट मिला है। हमने एफ I का लॉन्ग पोजीशंस भी चेक की हैं। अगर आप वहां से देखेंगे तो एफ I की लॉन्ग होल्डिंग है इस समय 46 परसेंट, छियालीस परसेंट वो खरीदारी का माल लेके बैठे हैं। ये सीरीज जब शुरू हुई थी वो दस परसेंट था, यानी कि एफ I ने जोर के खरीदा है अप्रैल के अंदर। तो रिटेल क्या कर रहे थे? रिटेल अपना माल छोड़ रहे थे। रिटेल ने जब इस सीरीज की शुरुआत की थी तो वो साठ परसेंट खरीदार होके बैठे थे, लेकिन घटते घटते सीरीज के अंदर वो पचास परसेंट से भी नीचे चले गए हैं, यानी करीब पचास परसेंट है। तो दस परसेंट रिटेल ने अपना माल बेच दिया और एफ I ने अच्छा खासा माल खरीदा है एट द बॉटम पे। तो ये एफ एंड ओ का कुछ आंकड़ा था जो हमने आपके सामने रखा।
ठीक है, तो पूरा <clears throat> डिटेल्ड एनालिसिस की आ, किस तरह से आंकड़े बदल रहे हैं वायदा बाजार की और Experts का जो पोल है उसके मुताबिक ये है कि 17,800 के ऊपर अभी Nifty है और 45 परसेंट Experts का मानना है कि 17,800 से 17,900 के बीच में एक्सपायरी होगी। हालांकि आज भी रेंज बेहद सीमित है, चार दिन बाजार चला बहुत है, चला जरूर है लेकिन बहुत तेजी से नहीं चला है। लेकिन अच्छी चीज़ यह है कि बाजार में स्थिरता के संकेत मिल रहे हैं और किसी थकावट, किसी नेगेटिविटी, कमजोर सेंटिमेंट की कोई संकेत नहीं है। तो ये अच्छी चीज कहनी चाहिए। 18,000 के आंकड़े पर यहां से अब नजर होगी जब हम मई सीरीज में एंटर कर जाएंगे। लेकिन चलिए।